हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Aj Medicines में। मैं हूं आपका दोस्त अजीत। आज मैं आप लोगों को zathrin 500 mg tablet के बारे में बताऊंगा, यानी कि azithromycin 500 mg tablet के बारे में, कैसे इसे यूज़ करना होता है, किन किन प्रॉब्लम्स में इसे यूज़ किया जाता है, कितने दिन तक इसे लेना होता है और क्या इसके सच में घातक साइड इफेक्ट देखे जाते हैं, ये सारी जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल जरूर कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं मेडिसिन से रिलेटेड तो वो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें, ताकि आप कोई भी जानकारी मिस ना कर सको। zathrin 500 mg tablet एक एंटीबायोटिक मेडिसिन है। यह एक स्ट्रिप की पैकिंग में आता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इस एक स्ट्रिप में पांच टैबलेट होती हैं और इस पांच टैबलेट का जो प्राइस है वो है एक सौ बत्तीस रुपये, यानी one hundred thirty two rupees only. Company इसे बनाती है एफडीसी लिमिटेड और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है, इसमें होता है azithromycin 500 mg और ये दवा आपको हर मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाती है। अब हम जानते हैं कि ये किन किन प्रॉब्लम्स में यूज़ किया जाता है। देखिए, जिन लोगों के गले में इन्फेक्शन हो गया है तो गले के इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इसे दिया जाता है, या फिर किसी को टॉन्सिल की प्रॉब्लम हो गई है उसमें इसे रिकमेंड किया जाता है, या फिर किसी को फेफड़ों में इन्फेक्शन हो गया है तो उसके लिए भी इसे रिकमेंड किया जाता है, या फिर किसी को ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है उसमें इसे रिकमेंड किया जाता है, या फिर किसी को निमोनिया की शिकायत हो गई है तो ऐसी कंडीशन में भी डॉक्टर इसे रिकमेंड करते हैं। साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा, जिन लोगों को बहुत ज़्यादा खांसी की प्रॉब्लम है उसमें भी इसे रिकमेंड किया जाता है, या फिर किसी को स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम हो गई है, फोड़ा फुंसी घाव हो गया किसी प्रकार का, ऐसी कंडीशन में भी इसे दिया जाता है, या फिर किसी को बहुत समय से कान में इन्फेक्शन हो गया है या फिर नाक में इन्फेक्शन हो गया है, नाक बहरी है या फिर कान बहरा है, कान में फोड़ा या फुंसी हो गई है, ऐसी प्रॉब्लम्स में भी इसे रिकमेंड किया जाता है। या फिर किसी को यूरिन इन्फेक्शन की प्रॉब्लम हो गई है, पेशाब के रास्ते में जलन, खुजली, दर्द, ऐसी प्रॉब्लम में भी इसे दिया जाता है। साथ साथ ये जिन लोगों को बुखार हो जाए या फिर टाइफाइड बुखार हो जाए, ऐसी कंडीशन में भी इसे रिकमेंड किया जाता है। इन सारी प्रॉब्लम्स में इसे यूज़ किया जाता है जिसमें इसके ज़बरदस्त बेनिफिट्स देखे जाते हैं। और ये जो दवा है ना, सारे एंटीबायोटिक मेडिसिन में सबसे बेस्ट एंटीबायोटिक माना जाता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस दवा को कब और कैसे लेना होता है। देखिए, इसकी एक टैबलेट आपको रात को सोने से पहले खाना खाने के बाद लेना होता है पानी के साथ। अगर आप चाहो तो इसे दिन में भी ले सकते हो। आप सुबह नाश्ते करने के बाद इसे एक टैबलेट पानी के साथ ले सकते हो। कोई एक समय पे ही लेना है, चाहे आप रात में लो चाहे आप सुबह लो। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो दवा है इसे कितने दिन तक लेना होता है। देखिए, इसे पाँच से दस दिन तक चलाया जाता है। अगर किसी को दिक्कत बहुत ज़्यादा होती है तो उस कंडीशन में इसे हो सकता है थोड़े दिन और चलाया जा सकता है। तो आपको परेशान नहीं होना है, जब तक आपको डॉक्टर कहें तब तक आप इस दवा को लीजिए। अब हम जानते हैं ये जो दवा है ये किन्हें इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। देखिए, ये जो दवा है एंटीबायोटिक दवा है, तो जब भी डॉक्टर आपको रिकमेंड करें तभी आप लें, अपनी मर्जी से इसे लेने की कोशिश ना करें। अब हम जान लेते हैं कि इससे क्या घातक साइड इफेक्ट होते हैं, जानलेवा भी हो सकते हैं। जी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। जब आप इस दवा को लेते हो और लेने के बाद आपको बहुत ज़्यादा चक्कर आने लगे तो समझ लीजिए कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपको घबराहट महसूस होने लगे, बेचैनी महसूस होने लगे, तो ऐसी कंडीशन में भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। या फिर आपको उल्टी सा मन या उल्टी होने लगे तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। या फिर आपको दस्त लग जाए तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा। या फिर आपको एलर्जी जैसे लक्षण देखने को मिले, चकते होने लगे, खुजली होने लगे, दाने पड़ जाएं, तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। जब ये दवा सूट ना हो तो इस दवा को आप रोक दीजिए और कोई भी डॉक्टर हो आपके नज़दीकी उससे एक बार ज़रूर मिलिए। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, नमस्कार।